स्वागत है आप सभी का अपने चैनल टी टेन स्टडी पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दसवीं के साइंस के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में, और इसमें मैंने गेस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है जो आपके एग्ज़ाम में लगभग आएंगे ही आएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें, क्योंकि मैंने सेम पैटर्न को फॉलो किया है जैसा कि आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। अड़तालीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, उसके बाद कुछ सब्जेक्टिव प्रश्न है, ठीक है। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे सिर्फ ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में और फिर अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे सब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन आज का। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि यदि फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आगे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा इसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता चले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। देखिए, पहला प्रश्न है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है, आप इसका करेक्ट आंसर खुद से भी कर सकते हैं। तो ये बायो से लिया गया क्वेश्चन है। तो प्राकृतिक चयन का सिद्धांत दिया था चार्ल्स डार्विन ने, जो कि ऑप्शन नंबर डी में आपका इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, यानी इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? नेचुरल सिलेक्शन बोलते हैं। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने दिया था। ठीक है, नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, N A H C O three. क्या हो जाएगा? N A H C O three इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है द्विखंडन होता है। तो देखिए द्विखंडन किस में होता है ये इसमें कहा जा रहा है। तो ऑप्शन है आपके सामने, देख लीजिए। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, amoeba. Amoeba में द्विखंडन के द्वारा होता है प्रजनन। अगला हम लोग बात कर लें, अम्ल अम्लराज में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का अनुपात क्या होता है? तो देखिए अम्लराज को एक्वारेजिया के नाम से भी जाना जाता है। तो अम्लराज में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का जो रेशियो होता है वो होता है थ्री इज़ टू वन. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन अनुपात एक। ठीक है, और अम्लराज एक ऐसा सोल्यूशन है जो सोना या फिर प्लेटिनम जैसे पदार्थ को भी गलाने की क्षमता रखता है। पांचवा प्रश्न है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए संगमरमर का रासायनिक सूत्र जो होता है वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि सी ए सी ओ थ्री, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है विद्युत धारा, सॉरी विद्युत फ्यूज जो है वह आधारित है। तो विद्युत फ्यूज किस पर आधारित है? तो देखिए विद्युत फ्यूज जो है यह विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर आधारित है। किस पर? उष्मीय प्रभाव पर। और फ्यूज किसका मिश्र धातु होता है? तो याद रखिएगा फ्यूज जो है वह सीसा और टीन का बना हुआ मिश्र धातु है। कभी-कभी सीसा और टीन का संकेत दे दिया जाता है, तो याद रखिएगा एस एन और पी बी। स्टैनम होता है किसका? तो टीन का लैटिन नाम, और प्लम्बम होता है सीसा का लैटिन नाम, यानी कि स्टैनम एंड प्लम्बम जो होता है उसका मिश्र धातु बना होता है कौन सा? आपका फ्यूज़।
सातवां है हरे पौधे कहलाते हैं। तो देखिए जितने भी हरे पौधे हैं उनको क्या कहा जाता है? उत्पादक कहा जाता है, है ना, इकोसिस्टम में। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन उभयलिंगी है? उभयलिंगी से तात्पर्य यहाँ पर बाइसेक्सुअल। तो बाइसेक्सुअल किसे कहा जाता है पहले ये जान लें। तो बाइसेक्सुअल उसे कहा जाता है, उभयलिंगी उसे कहा जाता है जिसमें अगर एक ही जीवों में नर और मादा प्रजनन अंग उपस्थित हों तो भी इसे हम क्या कहेंगे? उभयलिंगी कहेंगे। तो ऑप्शन आपके सामने आप देख सकते हैं, इसमें इसमें जो केचुआ है वह क्या है? उभयलिंगी है। केचुआ में नर और मादा प्रजनन अंग दोनों एक साथ उपस्थित होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न देख लें हम लोग, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था? ठीक है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया था? फैराडे ने किया था, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। नेक्स्ट है आकाश का रंग नीला किस घटना के कारण होता है? तो देखिए आकाश का रंग जो नीला है वह किस घटना के कारण होता है? तो ये होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ठीक है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही आकाश का रंग नीला दिखता है। ठीक है, चलिए, और प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारा जो है हमें टिमटिमाता हुआ प्रतीत होता है। अब देखिए अगला प्रश्न है, नीला थोथा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए नीला थोथा जो होता है कॉपर सल्फेट को कहा जाता है। तो इसमें सारे कॉपर सल्फेट हैं, लेकिन इसमें जल का पोटेंशियल भी दिया गया है। तो जल के पोटेंशियल के हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा option number B, C U S O four into five H two O. ठीक है, अगला है निम्न में कौन शून्य वर्ग का तत्व नहीं है? तो देखिए शून्य वर्ग के तत्व को नोबेल वर्ग या फिर अक्रिय वर्ग भी कहा जाता है। तो देखिए इसमें जो है ऑप्शन में हीलियम, जेनॉन और आर्गन, ये सभी शून्य वर्ग के तत्व हैं, लेकिन ऑप्शन नंबर सी में जो हाइड्रोजन है ये आपका शून्य वर्ग का तत्व नहीं है। ये कौन से वर्ग का तत्व है? तो ये प्रथम वर्ग का तत्व है, जिसे हम लोग क्षारीय धातु के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है मानव मादा प्रजनन तंत्र का भाग नहीं है। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है मादा प्रजनन तंत्र का भाग, तो अंडाशय क्या है? मादा प्रजनन तंत्र का भाग है। गर्भाशय मादा प्रजनन तंत्र का भाग है और डिंब वाहिनी मादा प्रजनन तंत्र का भाग है। लेकिन जो शुक्रवाहिनी है यह किसका है? नर प्रजनन तंत्र का भाग है, यानी कि मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का पार्ट है। नेक्स्ट है आवर्त सारणी के किस वर्ग को हैलोजन वर्ग कहा जाता है? तो देखिए हैलोजन वर्ग कहा जाता है सत्रहवें वर्ग को। ठीक है, देखिए पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड मैंने एक वीडियो पहले अपलोड कर दिया है, तो उस वीडियो को आप लोग देख लें तो पीरियोडिक टेबल से आपके एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे। अठारह मिनट का वीडियो है और उसमें सारा चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन हैं सारे को मैंने उसमें इंक्लूड करा है, तो देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है वो भी। अगला है अमीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है? ठीक है, तो देखिए अमीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। देखिए इसका एक ट्रिक याद रखिएगा, क्या होता है, देखिए वी आई पी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, वोल्ट मीटर जो होता है उसे किसमें, पैरेलल में लगाया जाता है। ठीक है, और एफ ए एस यानी कि फस याद रखिएगा, यानी कि फ्यूज और एमीटर को सीरीज़ में कनेक्ट किया जाता है। तो इसमें जो आपका ऑप्शन था श्रेणी क्रम, तो आमीटर जो होता है उसे हमें किस क्रम में संयोजित करते हैं, श्रेणी क्रम में संयोजित करते हैं, जो ऑप्शन नंबर ए में है।
इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो देखिए इंसुलिन की कमी से होता है मधुमेह रोग, ठीक है। बौनापन किसकी कमी से? तो वृद्धि हार्मोन की कमी से। और घेंघा किसकी कमी से? तो घेंघा हो जाता है आयोडीन की कमी से, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, मधुमेह रोग। अगला है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन होता है। तो देखिए जितने भी प्लांट हैं जिनमें लैंगिक प्रजनन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो उसके लिए फ्लावर जिम्मेदार होता है, यानी कि पौधे में फूलों के कारण क्या होता है, प्रजनन की प्रक्रिया संपन्न होता हो पाती है। अगला है आधुनिक आवर्त सारणी का आवर्त फलन है। तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी है वह किसके आवर्त फलन है? तो यह बढ़ता परमाणु क्रमांक या कह लें बढ़ता परमाणु संख्या के आवर्त फलन है। लेकिन मेंडलीफ ने जो आवर्त सारणी दिया था वह किसके आवर्त फलन था? तो वो था आपका बढ़ता परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन। चलिए अगला है सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है। तो सर्च लाइट का जो परावर्तक सतह होता है वह कैसा होता है? तो याद रखिएगा सर्च लाइट का जो परावर्तक सतह होता है वह होता है उत्तल, सॉरी अवतल, ठीक है। एक अनुसूत्र लेकिन विभिन्न संरचना सूत्र वाले यौगिक क्या कहलाते हैं? तो इन्हें कहा जाता है समावयवी। याद रखिएगा ये सब्जेक्टिव टाइप में भी इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। देखिए मैंने ऑब्जेक्टिव को इस तरीके से बनाया है जिससे आपके सब्जेक्टिव प्रश्न भी एग्जाम में अगर आते हैं तो उसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला है सक्रियता श्रेणी में सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन है? तो देखिए मैंने पीरियोडिक टेबल का जो वीडियो बनाया था उसमें भी ये चीज़ बात किया था। सक्रियता श्रेणी में सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन है? पोटेशियम है, जिसका संकेत के होता है। और अभी तक एग्जामिनेशन में पूछा गया है तो उसमें सोडियम का आंसर दिया गया है। मैंने क्वेश्चन बैंक में भी इसको इसके बारे में देखा है क्या सोडियम आंसर दिया गया है, लेकिन याद रखिएगा सक्रियता श्रेणी में सोडियम जो है वह सेकंड स्थान पर है, फर्स्ट स्थान पर है आपका पोटेशियम। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देख लें। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जो होती है वह 25 सेंटीमीटर होती है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। लेकिन अगर हम दीर्घतम दूरी की बात कर लें तो दीर्घतम दूरी अनंत है, आप चाहे जहाँ तक देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन न्यूनतम दूरी की जब भी बात करेगा तो याद रखिएगा स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी आपका 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन का अनुसूत्र है। तो देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन के अनुसूत्र की बात कर लें तो उसका क्या होता है, C N H two N plus two, ठीक है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन एल्केन को कहा जाता है और एल्कीन और अल्काइन जो होता है इसे कहा जाता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, जिसमें डबल और सिंगल, डबल और ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। सिंगल बॉन्ड वाले को एल्कीन एल्केन बोलते हैं या संतृप्त हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। अगला है आपका सभी अम्ल में अनिवार्य रूप से पाया जाता है। तो देखिए जितने भी एसिड हैं उन सभी अनिवार्य रूप से क्या पाया जाएगा, हाइड्रोजन पाया जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है रक्त का पीएच मान क्या होता है? तो रक्त का पीएच मान होता है 7.4। तो आप इसकी प्रकृति का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर 7.4 है तो यह किस प्रकृति का होगा, बेसिक प्रकृति का होगा, यानी कि यह क्या होगा, क्षारीय होगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर जो रेस्ट क्वेश्चन बच रहे हैं ऑब्जेक्टिव वो हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा तो आप लोग भी बोर हो जाइएगा। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तब तक तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। धन्यवाद।